ब्रह्म मूरत मेडिटेशन फोर बिगनर्स मन की शांती के लिए गहरी शांती के लिए ये मेडिटेशन करें और अगले कुछ मिंटों में अदभुत उर्जा, अदभुत शांती प्राफ्त करके उस परम सक्ति से जुड़िये, जिस सक्ति से ये पूरा ब्रह्मांड बना हुआ है सुबह ब्रह्म मूरत में उठके, मूध होके, थोड़ा स्ट्रेच करके आपको बिल्कुल स्ट्रेट बैठ जाना है आपकी जो रीड की हड़ी है, वो बिल्कुल सीधी होनी चाहिए स्ट्रेट, दोनों हाथ अपने दोनों घुटनों के उपर ग्यान मुद्रा में बैठना है ग्यान मुद्रा का विशेश लाव मिलता है आपको अब आप बिल्कुल सीधे बैठ गए हैं, फिर आप अपनी आखें बंद कर लीजिए आखें बंद करके अब आपको कुछ देर के लिए ना ही तो कुछ सोचना है ना ही कुछ करना है जो कुछ होगा वो सब अपने आप होगा वैस अपने अंदर ये भाव पैदा करें क्योंकि जब तक कुछ करने का भाव होता है जब तक आप अपने अंदर उतर ही नहीं सकते आपको शांती मिल ही नहीं सकती आपको कुछ नहीं करना है कुछ नहीं सोचना है जो कुछ होगा अपने आप होगा आँखें बंद हमारे साथ शुरू करिए लंबी गहरी स्वांस आपको लेनी शुरू करनी है शुरुआत में लंबी गहरी स्वांस लीजिए अंदर स्वांस आ रही है जा रही है स्वांसें लेते रहिए और छोड़ते रहिए अपने आप जो स्वांस अब जब तीन चार स्वांस आप लंबी गहरी ले लेंगे और छोड़ लेंगे उसके बाद आपको स्वांस भी नहीं लेनी है जो स्वांस आपकी अपने आप चल रही है उसी को बस साक्षी भाव से देखना है उसके शाक्षी बन जाएं अपने अंदर की उस अदभुत शक्ति का अनुभव करें जो शक्ति आपके भीतर है उसी शक्ति से ये अनन्त कोटी ब्रहमांड बने हुए है उसी शक्ति से ये सूरज चांद जगमगा रहे है वही शक्ति आपके भीतर है अनुभव कीजिए कि वो शक्ति जागरित हो रही है मैं अपने आपको खतम कर दीजिए क्योंकि जब मैं खतम हो जाएगा तो वो शक्ति जागरित होगी मैं एक शरीर नहीं हूँ मैं आत्मा हूँ ऐसा अनुभव करते रही है है वो अनुभस्वेम होगा जब आप अपनी स्वासों पर ध्यान को लगाए रखोगे तो आती जाती स्वासों को कुछ देर देखने के बाद आपकी स्वासें धीमी होने लगेंगी और धीमी और धीमी और धीमी होती जाएंगी अब आपका ध्यान ओटोमेटिकली आपके तूहिंमिन जिएing इसानी होती है, तो ध्यान आपका ओटोमेटिक ली आग्या चक्र पर वह पहुंच जाता है, और अग्या चक्र में आपको अंदर उतरना है, अंदर बाहर नहीं देखना है, अंदर क्योंकि अंदर की तरफ जब आपका ध्यान लगेगा तो आप अंदर उतरेंगे अंदर है गहरा समुद्र उस समुद्र में गोता लगाईए जहां आपको वो अनमौल रत्न मिलेंगे जो कहीं और मिल ही नहीं सकते उस आनंद का अनुभव कीजिए हमारे साथ जो आनंद आपको कहीं और नहीं मिल सकता केवल और केवल आपके भीतर उतरने से मिलेगा वो अथा आनंद का समुद्र आपके अंदर उमड रहा है वो परमात्मा की शक्ति आपके भीतर है जो आनंद आपको यहां मिलेगा और कहीं मिल ही नहीं सकता अपना ध्यान भरकुटी के बीच में अब आपको स्वांसों के उपर से ध्यान आपका automatically हट जायेगा क्योंकि आपकी स्वांसे अंदर ले होने लगेंगे तो आपका ध्यान आप आग्या-चक्र पर जाएगा स्वांसों को आने जाने दीजिये अब आपको ध्यान अपना आग्या चक्र पर रखना जैसी स्वास आ रही है जा रही है जाने दीजिए आग्या चक्र में ध्यान रखिए कुछ देर बाद आपको वो आनन दाने लगेगा ज्यादा प्रेसर नहीं डालना है आपको स्वाभाविक रूप से अपने आग्या चक् जहां पर माताएं भेने बिंदी लगाती हैं, जह हमारे जो नासिका का अग्र भाग होता है, उसको बोलते हैं आज्या चक्रे, यहां पर आप ध्यान को लगाए रखिए, लगाए रखिए, और अपने अंदर उतरते रहिए, उतरते रहिए, आखे बंद, साक्षी बने रहिए अनुभव कीजिए आपको क्या हो रहा है, यही वो द्वार है जहां से आपको उस परम सत्ता परमेश्वर के दर्शन होंगे, हम आपको परम पिता परमेश्वर के अद्भूत दर्शन करने का रास्ता बता रहे हैं, वो दर्शन आपको जरूर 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 होंगे, अगर आप प्रती दिन ऐसे ही ब्रहम मूरत में उठकर ध्यान करेंगे तो अब आप महसूस कर रहे होंगे कि मेरे शरीर में एक उर्जा की लहर दोड रही है आपको वो आनद मिल रहा होगा जिसकी आपने कभी कलपना भी नहीं कियोगी अथा शान्ती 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 की प्राप्ति आपको हो रही है ये भाव ये सोच आपके अंदर अपने आप उत्पन होगी आप उस परम सत्ता से जुड रहे हैं ध्यान को लगाए रखिए और शाक्षी बने रहे कि आपके अंदर क्या क्या घटित हो रहा है जब आप का ध्यान लगने लगेगा तो आपके आग्या चक्कर में लुप लुप स्पंदन की एक धरकन सी स्पंदन होने लगेगी अब स्पंदन जिस जिसके शुरू हो गई होनी तो डरने की जरूरत नहीं है घबराने की जरूरत नहीं है इस स्पंदन होगी क्योंकि दर्वाजा जब तक खट-खटाया नहीं जाएगा तब तक खुलेगा नहीं स्पंदन का मतलब है कि आप दर्वाजे को खट-खटा रहे हो और दर्वाजे के उस पार वो सरवशक्तिमान इसवर मिलेंगे आपको तो इस दर्वाजे को खट-खटाते रहिए, खट-खटाते रहिए, अवश्य ही खुलेगा दर्वाजा गहरे ध्यान में, उतरते रहिए अपने अंदर, अपना ध्यान आपको अपने आज्या चक्र से हटाना नहीं है, आज्या चक्र पर अपने ध्यान को रखें, आखें मुद्र में वो आनन्द जो आपको अनन्द रुपे खर्च करने पर भी नहीं मिल सकता फ्री ओफ कोष्ट यहां मिल रहा है इससे आपको वो आनन्द मिलेगा इस आनन्द से आपका जीवन सदा सरवथा के लिए बदल जाएगा खुश नुमा हो जाएगा पर्मानन्द की प्राप्ती होगी आनन्द उर्जा मिलेगी शक्तियां जाग जाएगी वो परमसत्ता परमप्रकास दिवे सवरूप आपको वो आनन्द देगा जो और कहीं नहीं मिल सकता ध्यान एकागर होना चाहिए एकागरता पूरी भ्रिकुटी के बीच में और कहीं नहीं कुछ मत सोचो सिरफ और सिरफ पूरा ध्यान आपके आग्या चक्र पर होना चाहिए अग्या चक्र पर पूरा ध्यान अग्या चक्र पर आज ये दस मिनट की हमने बिगनर्स को एलिए मेडिटेशन करवाई है कल सुबह फिर से मिलते हैं तब तक आप भ्यास कीजिए जय श्री राम